अच्छा हमारा बच्चों नेक्स्ट टॉपिक है। हम्म, हम जो आज हेलो एल्किन में पार्ट हमने method of preparation of haloalkane तो पढ़ लिया है। अब हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, जैसे एग्जाम्पल 10.1 एनसीईआरटी का। उसमें बोला गया है कि draw the structure of all the eight structural isomers that have the molecular formula C five H eleven B R. Name each isomers according to IUPAC system and classify as primary, secondary and tertiary. एक तो हमें मॉलिक्यूलर फार्मूला दे रखा है C five H eleven B R, इसके हमको आइसोमर्स लिखने हैं, ठीक है। तो इसका पहला आइसोमर्स ऐसे बनेगा, ठीक है। पहले हम पांच कार्बन लगा लेंगे, C H three, C H two, C H two, C H two, C H three, और फर्स्ट वाले कार्बन पे क्या जोड़ देंगे, ब्रोमीन, तो वन ब्रोमोपेंटेन बनेगा। उसके बाद दूसरे वाले पे जोड़ देंगे तो टू ब्रोमोपेंटेन बनेगा, थर्ड वाले पे जोड़ देंगे तो थ्री ब्रोमोपेंटेन बनेगा। अब इस पे नहीं जोड़ सकते क्योंकि ये अब टू वाला हो जाएगा। अब सी एस इस प्रकार से हम क्या करेंगे, इस सी एच टू को एक जहाँ जोड़ेंगे वहाँ से क्या है, एक और हाइड्रोजन, ठीक है, इसमें जोड़कर और उसे बना देंगे हम सी एच थ्री, ठीक है। तो हमारा C H three, C H के नीचे C H three, C H two, C H two, B R, ठीक है। अब इसका one bromo three methyl pentane है, ये पहला वन ब्रोमो पेंटेन था, टू ब्रोमो पेंटेन है, थ्री ब्रोमो पेंटेन है, फिर फोर्थ वाला आइसोमर्स है one bromo three methyl pentane, फिर बनेगा two bromo three methyl pentane, फिर बनेगा two bromo two methyl pentane, और एट्थ वाला बनेगा one bromo two methyl butane, ठीक है, और लास्ट बनेगा हमारा दिस। तो इस प्रकार से हमारे ये एट आइसोमर्स बन गए, first, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, ठीक है ना। अब जिसमें क्या है ब्रोमीन, यदि ब्रोमीन हमारा जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो कार्बन केवल एक कार्बन से जुड़ा हुआ है तो उसे बोलेंगे प्राइमरी कार्बन, और प्राइमरी कार्बन से यदि ब्रोमीन जुड़ा हुआ उसे इसे ये बोला जाएगा प्राइमरी एल्काइल हैलाइड। ऐसे ही यदि ब्रोमीन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो दो कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक दो, जैसे ब्रोमीन जुड़ा हुआ है सी एच से यानी इस सी से, और ये सी इधर सी एच थ्री से जुड़ा हुआ है, इधर सी एच टू से, मतलब इधर कार्बन से और इधर कार्बन से, एक दो कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए इसको सेकेंडरी बोला जाता है। ये भी सेकेंडरी है, ये प्राइमरी है, ये सेकेंडरी है, ये थर्ड है, ये थ्री डिग्री है, क्योंकि बी आर जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है ये कार्बन तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है, वन टू थ्री, तो इसलिए थ्री डिग्री है, ये वन डिग्री, ये वन डिग्री, ठीक है। इस प्रकार से क्या है इसमें हम इस क्वेश्चन को समझ सकते हैं। सबसे पहले एट आइसोमर्स लिख लेंगे। आइसोमर्स मतलब सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होना चाहिए और डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए। ये बोल दीजिए यदि स्ट्रक्चर आइसोमर्स बना रहे हो आप, same molecular formula different IUPAC name, ठीक है, तो डिफरेंट आईयूपीएसी नेम होने चाहिए, तो हमारे पास फिर उसको कैटेगराइज कर लेंगे वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री में, राइट। नेक्स्ट है हमारा एग्जाम्पल 10.2।
NCERT chapter ten haloalkane and haloarene example ten point two, ठीक है। इस एग्जाम्पल को आप इस प्रकार से हमारी बुक में दिए हुए हैं एग्जाम्पल ये, राइट। सबसे पहले इस एग्जाम्पल को हम इस प्रकार से लिख लेंगे कि ये हमारा सी एच थ्री है, तो मैंने सी एच थ्री लिख लिया। फिर यहाँ से सिंगल बॉन्ड है तो उससे सी एच सी से जुड़ा हुआ एच, तो सी एच हो गया, सी एच। फिर यहाँ से डबल बॉन्ड है, फिर आगे सी एच है, फिर सी है, एच है, यानी सी एच है, उसके एक तरफ जुड़ा हुआ है बी आर, एक तरफ सी एच थ्री। इस प्रकार से हमने लिख लिया, ठीक है। लिखने के बाद क्या है, हम अपने आई यू पी एस सी के अकॉर्डिंग, मैंने आई यू पी एस सी की एक वीडियो बनाई हुई है, उसमें से हम क्या है आई यू पी एस सी के जो भी हमारे पास रूल रेगुलेशंस हैं उनको हम अच्छे से पढ़ लेंगे। और आफ्टर that, ठीक है, हम इधर से नंबर डालेंगे क्योंकि इधर से क्या है हमारा डबल बॉन्ड पास आ रहा है, ठीक है। तो one two three four five और फिर लिख देंगे four bromo pent two ene. Similarly इसको भी ऐसे लिखेंगे और आई यू पी एस सी नाम इसका हम लिख लेंगे, राइट। ओके, सबको इस प्रकार से लिख लेंगे। आई यू पी एस सी नाम का यही सिस्टम है कि सबसे पहले ये देखेंगे ओपन चेन है या फिर क्लोज चेन है। यदि हमारा ओपन चेन है तो longest chain of carbon atom find करेंगे, फिर नंबर डालेंगे। नंबर सबसे पहले फंक्शनल ग्रुप को प्रियोरिटी टेबल के अनुसार दिए जाते हैं, फिर डबल बॉन्ड को, फिर ट्रिपल बॉन्ड को, फिर सब्स्टिट्यूट को, ठीक है, सब्स्टिट्यूट को अल्फ़ाबेटिकली, ठीक है। और फिर नाम लिखा जाता है सबसे पहले सब्स्टिट्यूट का, फिर साइक्लिक नेचर का, फिर वर्ड रूट का, फिर bonding between carbon carbon atom, और बाद में आता है फंक्शनल ग्रुप। इस के नाम हम इस प्रकार से लिख देंगे, ठीक है। अब है हमारा intext question ten point one. Intext question ten point one भी हमारा क्या है, I U P S C naming है। I U P S C naming में करनी है हमको अब की बार, लेकिन हमें स्ट्रक्चर बनानी है, नाम दे रखा है two chloro three methyl pentane है। अब सबसे पहले मैं क्या काम करूँगा, सबसे पहले पाँच कार्बन ऐड कर लूँगा, one two three four five, pentane के लिए पाँच कार्बन, ठीक है ना। उसके बाद क्या करूँगा, टू पर जोड़ूंगा क्लोरो, टू वाले कार्बन पर मैंने क्लोरीन जोड़ दी और थ्री वाले पर जोड़ दिया मैंने मिथाइल, ठीक है। और फिर क्या है, हर कार्बन के मैं हाइड्रोजन ऐड करके उनकी वैलेंसी फोर कर दूंगा। जैसे इस कार्बन पर यहाँ पर एक कार्बन है, ठीक है, एक कार्बन है तो फिर क्या है तीन हाइड्रोजन, इसने एक बॉन्ड बना रखा है इस कार्बन ने, टोटल वैलेंसी इसे चार करनी है तो तीन हाइड्रोजन और जोड़ दूंगा। इस कार्बन ने तीन बॉन्ड बना रखे हैं, वन टू थ्री, तो इससे मैं एक हाइड्रोजन जोड़ दूंगा। इस कार्बन ने भी तीन बॉन्ड बना रखे हैं, इससे मैं एक हाइड्रोजन जोड़ दूंगा। और इसने दो बॉन्ड बना रखे हैं, इससे दो हाइड्रोजन, इसने एक बॉन्ड बना रखा है तो इससे तीन हाइड्रोजन, और बॉन्ड पूरे करके मैं इसको लिख दूंगा। दूसरा आया हमारा <clears throat> one chloro four ethyl cyclohexane. सबसे पहले मैं साइक्लोहेक्सेन बना लूँगा, फिर उसमें फर्स्ट पर जोड़ दूंगा सी एल और फोर पर जोड़ दूंगा सी टू एच फाइव यानी इथाइल।
फिर मेरे पास क्या है, four tert butyl three iodo heptane, ठीक है ना। तो इसके लिए मैं क्या है, सबसे पहले सा सेवन कार्बन एटम लगा लूँगा, एक स्ट्रेट चेन में सेवन कार्बन एटम, और उसमें तीसरे पोजीशन पे जोड़ दूंगा आयोडीन, और फोर्थ पोजीशन पे टर्सरी ब्यूटाइल। टर्सरी ब्यूटाइल एक सब्सटीट्यूट है, उसमें सी सी जो होता है कार्बन, उससे तीन सी एच थ्री जुड़े होते हैं, तो टोटल चार कार्बन होते हैं, एक कार्बन के तीनों तरफ क्या है, तीन सी एच थ्री होते हैं, और वो ग्रुप यदि अटैच कर दें हम किसी को तो, तो टर्सरी ब्यूटाइल उसे कहा जाता है, ठीक है। इतना करने के बाद फिर मैं क्या करूँगा, जो भी कार्बन इसमें बच गए हैं जिनके चार बॉन्ड कंप्लीट नहीं है, उन सबके चार बॉन्ड हाइड्रोजन लगाकर कंप्लीट कर दूंगा, जैसे मैंने ऊपर किया था, ठीक है। सिमिलरली क्या है, हमारा क्वेश्चन फोर्थ वाला है, one comma two dibromo but two ene, इसमें भी हम इसी प्रकार से करेंगे। सबसे पहले फोर कार्बन एटम ऐड कर लूँगा, ठीक है, और पहले और चौथे कार्बन पे जोड़ दूंगा ब्रोमीन, और दूसरे वाले और तीसरे के बीच में जोड़ दूंगा मैं डबल बॉन्ड, और फिर हर कार्बन के हाइड्रोजन लगा के फोर वैलेंसी कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। अब है हमारा one bromo four sec butyl two methyl benzene. सबसे पहले बनाऊंगा बेंजीन, फिर उस पर वन पे ब्रोमो, टू पे मिथाइल और फोर पे जोड़ दूंगा सेकेंडरी ब्यूटाइल। इस प्रकार से हमारा क्या है, ये पांचों के पांचों I U P S C name, ये इंटेक्स क्वेश्चन टेन पॉइंट वन है, इस प्रकार से आप इसे कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा example ten point three, haloalkane haloarene chapter का example ten point three, N C R T second part twelfth class. Identify all the possible monochloro structure isomers expected to for, uh, formed on the free radical monochlorination of C H three का whole twice C H, C H two C H three. मतलब क्या है, एक हमारे पास ये कंपाउंड है सी एच थ्री का होल ट्वाइस, तो मतलब सी एच लिखूंगा, सी एच थ्री दोनों तरफ लिखूंगा, फिर C H two C H three, ये है, ये टू ब्रोमो ब्यूटेन है, two bromo two methyl butane, actual में क्या है टू मिथाइल ब्यूटेन है। अब टू मिथाइल ब्यूटेन की मैं क्लोरिनेशन कराऊंगा, मतलब क्लोरीन के साथ फ्री रेडिकल क्लोरिनेशन कराऊंगा, यानी, अ, सनलाइट की प्रेजेंस में उसकी रिएक्शन कराऊंगा। तो मैं मैक्सिमम कितने, कितने स्थान पर क्या है, अ, क्लोरीन जोड़ सकता हूँ जिससे सबके अलग-अलग आई यू पी ए सी नाम हो। तो पहला मैं पहले वाले से हाइड्रोजन हटा के कार्बन से, इस, इस कार्बन से हाइड्रोजन हटा के मैं क्लोरीन ऐड कर सकता हूँ। दूसरा इस, इस कार्बन से हाइड्रोजन हटा के मैं क्लोरीन ऐड कर सकता हूँ। दूसरा इस कार्बन से हाइड्रोजन हटा के मैं क्लोरीन ऐड कर सकता हूँ, जैसे यहाँ पे किया है। और फिर इन दोनों में से एक कार्बन से हाइड्रोजन हटा के मैं क्लोरीन ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। इस प्रकार से मुझे चार डिफरेंट आइसोमर्स इसके मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये फॉर्मूला जब इसका मोनोक्लोरिनेशन कराया जाएगा, फ्री रेडिकल मोनोक्लोरिनेशन, तो मुझे चार प्रोडक्ट मिलेंगे, ठीक है। सबके नाम यदि आप आई यू पी एस सी, आपने आपको पता है आई यू पी एस सी की प्रैक्टिस करो वीडियो को देखकर, ठीक है, तो अच्छे से आई यू पी एस सी नाम आप सीख जाओगे। जैसे इसका नाम इधर हो जाएगा one chloro three methyl butane, two chloro three methyl butane, यहाँ पर हो जाएगा two chloro two methyl butane, और यहाँ पर हो जाएगा one chloro two methyl butane. अलग अलग नाम है, ठीक है, तो ये आइसोमर्स हो गए, ठीक है।
उसके बाद example ten point four, example ten point four क्या है कि write the product of the following reaction. कुछ रिएक्शन है उनके हमें प्रोडक्ट लिखने हैं, ठीक है। तो आप बुक से, बुक की हेल्प से भी इन क्वेश्चंस को देख सकते हैं, ठीक है, और सॉल्यूशन मैं इनके कर ही रहा हूँ, ठीक है। तो पहले बुक में आप इसे इनको प्रॉपरली ऑब्जर्व कर लीजिए और इससे रिलेटेड जो भी मार्कोनिकॉफ, एंटी मार्कोनिकॉफ या पिछली वीडियो देखकर क्या है आप इनको आप आसानी से समझ सकते हैं। तो हमारे पास ये कंपाउंड है जिसमें इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, एच बी आर के साथ इसमें रिएक्शन करवानी है, ठीक है। तो ये कोई एल्कीन है, जब कोई एल्कीन है और उसकी हम किसी हेलोजन एसिड के साथ रिएक्शन कराएंगे तो वो एक एडिशन रिएक्शन होती है, ठीक है ना, वो एक एडिशन रिएक्शन होती है। और इसमें ये देखना होगा यदि एरो पे कुछ नहीं लिखा हुआ है तो मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा। मार्कोनिकॉफ रूल क्या होता है कि नेगेटिव पार्ट जो होता है वो उस डबल बॉन्डेड कार्बन में एटम पे जुड़ता है जिस पर हाइड्रोजन संख्या कम होती है, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे दोनों हाइड्रोजन, तो बी आर तो मेरा जुड़ जाएगा यहाँ पर, जैसे कि आपने ये देख लिया बी आर यहाँ पे जुड़ गया और ये हाइड्रोजन जुड़ जाएगा इस, इस कार्बन से, ठीक है। तो हाइड्रोजन इस कार्बन से जुड़ गया और फिर डबल बॉन्ड हट जाता है। जब एडिशन हो जाता है डबल बॉन्ड हट जाता है, यानी एक पाई बॉन्ड टूटता है, दो सिग्मा बॉन्ड बन जाते हैं। सिग्मा मतलब सिंगल बॉन्ड, पाई मतलब एक जो डबल बॉन्ड में एक सिग्मा एक पाई होता है। सिमिलरली क्या होता है इसमें हो जाएगा। अब सी एल मैं यहाँ पे जोड़ दूंगा क्योंकि यहाँ पे एरो पे कुछ नहीं लिखा हुआ, ठीक है। तो सी एल यहाँ पे जुड़ जाएगा, एच यहाँ पे डबल बॉन्ड सिंगल हो जाएगा। अब आता है हमारा ये नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सी बेंजीन है, C H two single bond C H double bond C H two, H B R के साथ रिएक्शन करानी, लेकिन परऑक्साइड लिखा हुआ है। जब परऑक्साइड लिखा हो तो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल लगता है, उसमें नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पर जुड़ जाए जिस पे हाइड्रोजन संख्या ज़्यादा होती है, वो या इस पर जुड़ेगा या इस पर, लेकिन मार्कोनिकॉफ में तो जुड़ता है इस पर, ठीक है, और परऑक्साइड नहीं होता। अब क्योंकि परऑक्साइड है तो एंटी मार्कोनिकॉफ है, तो नेगेटिव पार्ट मेरा इससे जुड़ेगा जिस पर हाइड्रोजन संख्या ज़्यादा है, तो इसमें बन जाएगा, यहाँ पे जुड़ जाएगा बी आर और यहाँ पे जुड़ जाएगा एच, और इन दो जो डबल बॉन्ड था वो क्या हो जाएगा, हट जाएगा, ठीक है। हमारे पास कुछ इन टेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, और पहला इन टेक्स्ट क्वेश्चन है ten point two, why is sulphuric acid not used the reaction of alcohol with K I. कि जब हम क्या है अल्कोहल की के आई के साथ रिएक्शन करा रहे थे तो हमने 95% हमने 95% H three P O four लिया था, ठीक है, लेकिन वहाँ पर हमने सल्फ्यूरिक एसिड नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड होता है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करता है, पहले के आई को एच आई में कन्वर्ट करता है, ऑक्सीडाइज करता है, फिर एच आई को आई टू में ऑक्सीडाइज कर देता है। पहले के आई को कन्वर्ट करता है एच आई में, फिर एच आई को ऑक्सीडाइज कर देता है आई टू में, ठीक है। तो हमारा क्या है, so corresponding iodise not form, उससे क्या होगा, आयोडाइड जो हम बनाना चाहते हैं जिसमें आयोडीन जुड़ती है तो वो प्रॉपर बन नहीं पाता। तो इसका कारण क्या है कि H two S O four की ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी, जो के आई को के आई नहीं रहने देता, उसको आई टू में पहले एच आई में फिर आई टू में कन्वर्ट कर देता है। इसलिए हम क्या है H two S O four को नहीं लेते हैं, उसके स्थान पर लेते हैं H three P O four ninety five percent.
Write 10.3 example intext question 10.3 most important है। Write the structure of different dihalogen derivative of propane. हम प्रोपेन बना लेंगे। प्रोपेन का फॉर्मूला होता है C H three single bond C H two single bond C H three. ये मैंने प्रोपेन बना लिया, ठीक। अब प्रोपेन में आपको दो हेलोजन जोड़ने हैं, तो इस प्रकार से जोड़ो कि हर बार जब हेलोजन ऐड कर रहे हो तो उन सब कंपाउंड का वो नया कंपाउंड बने। जैसे एक बार तो मैंने दो हाइड्रोजन पहले कार्बन से हटाकर दो हेलोजन जोड़ दिया, एक बार मैंने दूसरे कार्बन से दोनों हाइड्रोजन हटाकर दोनों हेलोजन जोड़ दिए, एक बार मैंने एक हेलोजन पहले कार्बन पर, एक हेलोजन दूसरे पर, एक बार एक हेलोजन पहले पर और एक हेलोजन तीसरे पर। ये चार पॉसिबल, ये चार पॉसिबल डाई हेलोजन डेरिवेटिव propane के बनाए जा सकते हैं, ठीक है। आप भी बना के देखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 10.4 क्वेश्चन है हमारा कि among the isomeric alkane of molecular formula C five H twelve identify the one that photochemical chlorination yield a single monochloride, three mono isomeric monochloride, four isomeric monochloride. ये कह क्या रहा है कि एक हमारे पास सी फाइव एच ट्वेल्व, ये हमारे पास एक एल्केन है, ठीक है। पहले तो आप इसके आइसोमर्स बनाइए। तो मेरे पास मान लीजिए ये हमारे पास एक isomers of C five H twelve, C five H twelve के मैं आइसोमर्स बना रहा हूँ। पहला आइसोमर्स बनेगा C S three C S, पहले पाँच कार्बन लगा लूँगा, फिर उनसे सबके वैलेंसी कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है ना। तो एक बनेगा नॉर्मल पेंटेन जैसा कि बनाया हुआ है, ठीक है ना। एक तो बनेगा इसमें नॉर्मल पेंटेन। दूसरा आइसोमर्स जो होगा इसका, तो दूसरा आइसोमर्स आप ऐसे बनाएंगे टू मिथाइल ब्यूटेन। अब की बार क्या है, आप एक सी एस थ्री ऊपर जोड़ दोगे, ठीक है, तो टू मिथाइल ब्यूटेन बनेगा। और तीसरा आइसोमर्स बनेगा इसके अंदर, अब तीन के तीन सी एस थ्री को एक कार्बन से जोड़ दोगे तो टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन। इस प्रकार से क्या है, हमारे पास तीन आइसोमर्स बन जाएंगे सी फाइव एच ट्वेल्व के। अब उन तीनों आइसोमर्स में हमें क्लोरिनेशन कराना तीनों के, यानी क्लोरीन की एच न्यू के साथ रिएक्शन करानी है, और ये देखना है कि किस आइसोमर्स में कितनी बार क्लोरीन ऐड होकर नया कंपाउंड बनता है। जैसे यदि मैं तीसरे वाले में देखूं, इस वाले में, इस वाले में क्लोरिनेशन कराऊं तो केवल ये एक ही प्रोडक्ट देगा, क्योंकि ये सी एस थ्री, ये सी एस थ्री, ये सारे इक्विवेलेंट सी एस थ्री हैं। तो कि एक किसी एक से ही क्या है, हाइड्रोजन हटकर क्या है, क्लोरीन जुड़ सकता है, जैसा कि इसमें दिखाया गया है। तो जो तीसरा वाला आइसोमर्स है वो तो केवल एक प्रोडक्ट देगा, तो ये पहले का आंसर है, ठीक है, कि वो कौन सा होगा जो एक प्रोडक्ट देगा, तो वो लिखोगे टू टू डाईमिथाइल प्रोपेन जो होगा वो एक सिंगल मोनोक्लोराइड देगा, वो एक ही बार क्लोरीन से रिएक्शन करेगा। दूसरी बार आता है नॉर्मल पेंटेन, नॉर्मल पेंटेन की क्लोरिनेशन के साथ रिएक्शन कराओगे तो वन क्लोरोपेंटेन, टू क्लोरोपेंटेन और three chloropentane, one chloro, two chloro, three chloro, ये तीन प्रोडक्ट देगा, ठीक है ना। तो ये हमारा तीन प्रोडक्ट देगा। तो दूसरे वाले का आंसर कि कौन सा तीन प्रोडक्ट कौन सा देगा, तो नॉर्मल पेंटेन। एक प्रोडक्ट कौन सा देगा, टू टू डाईमिथाइल प्रोपेन। अब लास्ट आता है हमारा कि भाई चार आइसोमेरिक क्लोराइड कौन देगा? तो जब हम क्या है टू मिथाइल ब्यूटेन की रिएक्शन सी क्लोरिनेशन कराएँगे एच न्यू की प्रेजेंस में, तो ये हमें चार प्रोडक्ट देगा, एक one chloro three methyl butane, एक two chloro three methyl butane, एक two chloro two methyl butane और एक इनमें से एक में जुड़ जाएगा, यानी वन क्लोरो टू मिथाइल और यानी ऐसे वन टू ब्यूटेन। इस प्रकार से हमारे चार ये क्या बन जाएँगे, ये देगा चार प्रोडक्ट। तो पहले का आंसर तो हो जाएगा हमारा टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन तो देगा सिंगल मोनोक्लोराइड, ठीक है, और थ्री मोनोक्लोराइड देगा नॉर्मल पेंटेन और four mono four isomeric monochloride देगा टू मिथाइल ब्यूटेन, ठीक है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को आप करिए और सबके आई यू पी ए सी नाम लिख लीजिए, राइट। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है, draw the structure of major monohalo product in each of the following reaction. एक रिएक्शन दे रखी है, इसमें साइक्लोहेक्सेन के ऊपर ओ एच है और S O C L two के साथ रिएक्शन कराई जाती है। मुझे पता है S O C L two के साथ रिएक्शन कराऊंगा और यहाँ पर ये carbon S P two hybrid है, एस पी थ्री हाइब्रिड है, तो ओ एच हटकर सीधा क्या जुड़ जाएगा हमारा सी एल, ठीक है। दूसरे केस में मैं यहाँ पर B R two ultraviolet light है तो इसका मतलब है ब्रोमिनेशन करा रहा हूँ, ये फ्री रेडिकल रिएक्शन है, तो इसमें ये सी एच बॉन्ड जो ये वीक बॉन्ड है तो यहाँ से क्या है एच टूट जाए, एच हट जाएगा और वहाँ पे क्लोरीन ब्रोमीन जुड़ जाएगी। दूसरे केस में क्या है, एक ओ एच तो यहाँ पे लगा हुआ है, एक ओ एच यहाँ पर एस सी एल के साथ रिएक्शन करा रहा हूँ, तो या तो ये ओ एच हटेगा या ये, लेकिन ये ओ एच हटेगा नहीं क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड करेक्टर आ रहा है रेजोनेंस के कारण, ये इसमें रेजोनेंस है नहीं तो ये ओ एच हटेगा और यहाँ इसके स्थान पर जुड़ जाएगा क्लोरीन। लास्ट बचा हमारा, ठीक है, इसमें क्या होगा हमारा नेक्स्ट वाला क्वेश्चन जो है, इसमें हमें मार्कोनिकॉफ लगाना। नेगेटिव पार्ट देखो, इसका एक, इस कार्बन पे एक हाइड्रोजन है, इस कार्बन पे एक भी हाइड्रोजन नहीं है, इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड है, तो जिस पर कम कार हाइड्रोजन होते हैं उससे हमारा नेगेटिव पार्ट जुड़ जाएगा, तो आई मेरा यहाँ जुड़ जाएगा और एच जुड़ जाएगा यहाँ पर। इस प्रकार से हम इसको लिख देंगे, एच को लिखते नहीं है, इस प्रकार से प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। अब ये जो रिएक्शन है हमारी C S three C S two B R की एन ए आई के साथ ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, ये हमारी फिनकेलिस्टन रिएक्शन है, ठीक है। फिनकेलिस्टन रिएक्शन में क्या होता है, हेलोजन एक्सचेंज हो जाता है, आई बी आर के स्थान पर और बी आर आई के स्थान पर, तो आई आ जाएगा इसमें, ठीक है। और जो हमारी लास्ट रिएक्शन है वो ये है कि ये हमारे पास कोई साइक्लोहेक्सीन है और उसकी बी आर टू के साथ रिएक्शन कराई अल्ट्रावायलेट लाइट की प्रेजेंस में, तो हमारा बी आर जो है यहाँ पर जुड़ेगा नहीं, यहाँ पर नहीं जुड़ेगा, वहाँ पे यहाँ से हाइड्रोजन हटेगा और यहाँ पे हमारा बी आर ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे क्या है, इंटेस्ट क्वेश्चन है और एग्जाम्पल है, राइट। आप इनको अच्छे से करिए, ठीक है। और अब नेक्स्ट हमारी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं Haloalkanes की, वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो जब भी आप पढ़ रहे हो ना, तो आप अपनी बुक को अपने पास रखिए और सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करिए, ठीक है। और पिछली वीडियो जो भी मैंने Haloalkane की वैल्यू वीडियो नंबर वन है, वीडियो नंबर टू है, उसमें जो मेथड ऑफ प्रिपरेशन या क्लासिफिकेशन बनाया है उसको इस वीडियो से पहले आप ज़रूर देख लें, ठीक है ना, क्योंकि जब आप उसको देख लेंगे तो फिर ये आगे की चीज़ें आसानी से आपको समझ में आने लगेंगी, ठीक है। Thank you.